Girlfriend, you gotta get it right. Girlfriend, you gotta.
Kader Khan का निधन हुए 4 दिन बीत चुके हैं। kader Khan के चाहने वालों के लिए उनके परिवार ने मुंबई में भी एक शोक सभा का आयोजन किया था। इस प्रेयर मीट में बॉलीवुड के 2-4 चुनिंदा डायरेक्टर ही पहुंचे। बॉलीवुड की इस बेरुखी से kader Khan के बेटे नाराज हैं। हाल ही में kader Khan का एक पुराना वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। इस वीडियो में kader Khan अपने बॉलीवुड स्ट्रगल के बारे में बात करते नजर आ रहे हैं। इसमें उन्होंने ये भी बताया कि कैसे अमिताभ बच्चन से उनके रिश्ते खराब हुए और कई फिल्मों से हाथ धोना पड़ा था। वीडियो में kader Khan कह रहे हैं, मैं अमिताभ बच्चन को अमित कहकर बुलाता था, तभी किसी प्रोड्यूसर ने मुझसे आकर कहा कि आप सर जी को मिले। इस पर मैंने कहा कि कौन सर जी? फिर उसने कहा आप नहीं जानते। उसने अमिताभ की ओर इशारा कर कहा कि वे हमारे सर जी हैं। kader Khan कहते हैं, मैंने कहा कि वे तो अमित है। सभी तब अमिताभ को सर जी सर जी कहकर बुलाना शुरू कर चुके थे, लेकिन मेरे मुंह से उनके लिए कभी अमित जी या सर जी नहीं निकला। बस अमिताभ को सर जी न बोल पाने की वजह से मैं उनके ग्रुप से निकल गया। उन्होंने आगे कहा, क्या कोई अपने दोस्त या भाई को किसी और नाम से पुकार सकता है? नामुमकिन बात है ये। मैं नहीं कर सका ये और इसीलिए मेरा उनसे वो राब्ता नहीं रहा। यही वजह है कि मैं उनकी फिल्म खुदा गवाह में नहीं रहा। फिर उनकी फिल्म गंगा जमुना सरस्वती मैंने आधी लिखी और छोड़ दी। इसके बाद कुछ और फिल्में थीं जिन पर मैंने काम करना शुरू किया था, लेकिन वे भी छोड़ दी। बता दें कि हाल ही में kader Khan के बेटे सरफराज ने एक इंटरव्यू में कहा था कि फिल्म जगत में ऐसे बहुत से लोग हैं जो मेरे पिता के काफी करीब थे, लेकिन एक शख्स जिन्हें मेरे पिता बहुत पसंद करते थे वे हैं बच्चन साहब। मैं अपने पिता से पूछता था कि वे फिल्म जगत में सबसे ज्यादा किसे याद करते हैं, तो वे सीधा जवाब देते थे बच्चन साहब। kader Khan के निधन पर अमिताभ बच्चन ने उन्हें सोशल मीडिया पर श्रद्धांजलि दी थी। अमिताभ बच्चन ने लिखा था, एक दुखद निराशाजनक खबर, मंच के एक शानदार कलाकार, अद्भुत प्रतिभा के धनी, मेरी कई सफल फिल्मों के एक प्रख्यात लेखक और एक गणितज्ञ kader Khan साहब नहीं रहे।
Subscribe my channel and press the bell icon.